नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी इस नया साल में आप लोग ऐसे कौन कौन से विंटर प्लांट्स की कटिंग लगा सकते हैं जिनकी हम अप्रैल या मई तक अच्छे से फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आप लोग के साथ में कुछ ऐसे ही प्लांट शेयर करने वाली हूँ जिनकी कटिंग आसानी से अभी इस जनवरी के मंथ में लग जाएंगी। तो इनकी कटिंग लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा आने वाले टाइम में। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल पे नहीं है ना तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि जब मैं ऐसे वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ फ्रेंड्स तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। जैसे कि आप लोग को फ्रेंड्स पता है अभी विंटर अभी लास्ट दिसंबर चल रहा है तो कुछ दिनों में आ जाएगा न्यू ईयर यानी नया साल आ जाएगा। उस टाइम पे आप लोग को पता ही होता है कि कितनी ज़्यादा ठंड होती है। तो इस ठंड में फ्रेंड्स मैं बता दूँ आप लोग कुछ ऐसे प्लांट्स की कटिंग लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दिखा दूँ मेरा जो गुलदावदी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से ब्लूम हो रहा है और इन गुलदावदी को फ्रेंड्स मैंने कटिंग से तैयार किया हुआ है और कुछ कटिंग मैं नर्सरी से लाई थी, कुछ हमारे गार्डन का था, कुछ हमारे ग्राउंड गार्डन का था। तो सारे यहाँ की कटिंग मैंने यहाँ पे लगाई हुई है। कुछ अभी मतलब इस तरीके से खिल रहे हैं और कुछ में कलियाँ ही आ रही हैं। तो हमारे यहाँ पे ना थोड़ा सा जो गुलदावदी होती थोड़ा सा लेट में खिलता है, जिनमें खिले थे उन्होंने एक्सपेंड हो चुके हैं और अभी देख सकते हैं अभी कुछ और भी इधर लगे हुए हैं। जब ब्लूम होंगे तो मैं इनकी वीडियो भी शेयर करती रहूँगी, आप लोगों को अपडेट देती ही रहती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊँगी गुलदावदी की कटिंग लगाना। तो गुलदावदी की कटिंग देखिए मैंने यहाँ इस टाइम एक टूटी हुई थी, मैंने इसी में लगा दी थी, लेकिन देखिए अच्छे से चल रही है। इनको बस नमी मिल जाए आपकी जो गुलदावदी आराम से चल जाएगी। ये वाली देखिए छोटी सी छोटी मैंने पिंच किया हुआ था, पिंच करके इसी में इस तरीके से लगा दिया था, यानी कि छोटी सी छोटी कटिंग गुलदावदी की लग जाती है। अगर आप कहीं जाते हैं आपको नई वैरायटी की इस तरीके से गुलदावदी दिखती है ना, तो आप वहाँ से ज़रूर एक छोटा सा पिंच करके, जैसे हम लोग पिंचिंग करते हैं ना, वही लेके आके अपनी गार्डन में किसी भी सॉइल में लगा देंगे, आराम से ये चल जाएगा। देखिए जैसे कि आपको कटिंग लगाने के लिए छोटी सी स्टेम बता दूँ, यहाँ से ज़्यादा मतलब क्या होता है ना, जब मिट्टी में जाएगी तो लगभग एक दो इंच का तो रहेगा ही अंदर। तो यहाँ पे इतना सा मतलब दो या तीन इंच की कटिंग लीजिएगा और आराम से किसी भी सॉइल में आप लगा देंगे ना, आराम से चल जाएगा। ज़रूरी नहीं आप गुलदावदी के लिए स्पेशल सॉइल बनाएं, बस इतनी छोटी सी कटिंग लगा देंगे, देखना और एक हफ्ते में उसमें रूट बनना शुरू हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा है डहेलिया। डहेलिया भी विंटर सीजन का बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। ये बिग साइज़ में खिलने वाले मतलब मल्टीपल पेटल वाले होते हैं, वैसे सिंगल पेटल में आते हैं, उनको स्टार डहेलिया बोला जाता है। बहुत से मतलब नाम होते हैं वैसे। तो यहाँ पे ना कुछ बंदरों ने यहाँ पे तोड़ा ओड़ा हुआ है, बट मैं क्या करती हूँ थोड़ा सा कोशिश करती हूँ बचाने को प्लांट को। तो यहाँ पे मैंने कुछ ऐसी चीज़ें स्प्रे की हुई हैं कि जिस पे थोड़ा सा अटैक नहीं होता, तो वो लोग क्या करते हैं खाने को नहीं मिलता तो पौधों को नुकसान कर देते हैं, तो पत्तियाँ वगैरह तोड़ दी हैं।
तो मैं कटिंग लगाने के बाद को फ्रेंड्स इनके लिए कटिंग छोटी से छोटी कटिंग आपकी आसानी से लग जाती है। बहुत ईजी टू ग्रो प्लांट होता है, जो डहेलिया होता है। इतनी छोटी सी कटिंग लेंगे तब भी ये लग जाती है। तो मैंने यहाँ पे ना स्टेम मेरे इस तरीके से लेगी हो रहा था, तो यहाँ पे मैंने छोटी सी मतलब थोड़ा सा कर दी घना हो जाए, उसको कट करके यहाँ मैंने जो ग्रो बैग आता है नर्सरी वाला उसी में लगा दी है। और मतलब पत्ते जब हरी रहें, न्यू स्प्राउट शुरू हो, समझ जाइए कि आपकी कटिंग लग गई है। बस कटिंग हिलानी नहीं है, पंद्रह बीस दिन में देखिएगा इसमें रूट आना शुरू हो जाते हैं। इसमें कली भी आ रही थी तो मैं सोची चले आज देखते हैं क्या रिजल्ट मिलता है। वैसे भी धूप होनी नहीं है दस पंद्रह दिन, क्योंकि अभी विंटर स्टार्ट है ना, तो धूप मुश्किल से निकलेगी तो एक दो घंटे की ही निकलेगी, वो सारे दिन बादल या कोहरे ही रहते हैं। तो आप इनको भी ज़रूर ग्रो करना। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा है पिटूनिया। तो पिटूनिया भी फ्रेंड्स विंटर का राजा ही माना जाता है, बहुत अच्छे से ब्लूम होता रहता है। इनकी भी कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। और अभी क्या कहते हैं, इनके different different variety colour variegated भी रहते हैं, कुछ मतलब डबल सेट में भी रहते हैं। तो अगर लगाना चाहते हैं ना तो इनकी छोटी सी कटिंग लेके लगा सकते हैं। ये मेरा देखिए स्टार पिटूनिया है, तो यहाँ पे मैं छोटी सी कटिंग ले रही हूँ क्योंकि लंबी सी जा रही थी। मैं कई दिन से सोच भी रही थी कि इनको यहाँ से कट करके कटिंग लगा देना है, तो आज मैं सोच चलिए मैं आप लोग के साथ शेयर भी कर देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ के जो एक्स्ट्रा लीफ है इनको निकाल देना है और मिट्टी में गाड़ देना है। तो क्या करना है, इनको जितनी बड़ी कटिंग बता दो, चार या पाँच इंच की कटिंग लीजिएगा। और यहाँ पे नॉर्मल सॉयल, सैंड सॉयल में या इस तरीके से जो नॉर्मल सॉयल, तो ये गमला मेरा खाली पड़ा हुआ था, काली का फ्रेंड्स इसमें मैंने विंटर प्लांट्स को सीड से उगाए थे, वही लगे थे। बस बंदरों ने इतना मतलब कुतर दिया है, क्या बोलूँ, खाली गमला ही बचा है, जड़े जड़े बची हैं, अगर उगना होगा तो वो भी उग जाएंगे। तो पिटूनिया की कटिंग भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है फ्रेंड्स, वो है हमारा कलांचो। कलांचो की दो वैरायटी होती है, एक देसी होती है, एक हाइब्रिड होती है। देसी में आपको तीन कलर के मिल जाते हैं, रेड, पिंक और येलो। और हाइब्रिड वाले में तो आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी की मिल जाती हैं। उनकी भी कटिंग लगाना आसान होती है। यहाँ पे देखिए मैंने वैसे जितने भी मेरे जो कलांचो प्लांट देख रहे हो ना, मैंने कटिंग से ही तैयार किया हुआ है। तो इनकी कटिंग भी छोटी सी लग जाती है। देखिए मैंने ये वाली लगाई हुई थी और ये मतलब टेढ़ी मेढ़ी जा रही है। और देखिए कितनी अच्छी से रूट आई है, मतलब मैंने दस से पंद्रह दिन हुआ होगा इनको लगाए हुए। तो कलांचो का ऐसा प्लांट है फ्रेंड्स, जैसे कि हमारे आ, होते हैं कलांचो देसी वाले जो होते हैं ना, वैसे ही भी होते हैं। कहीं भी इनकी छोटी सी कटिंग की जाएगी ना, बस नमी मिल जाए, वहाँ पे नए प्लांट बनना शुरू हो जाते हैं। तो इसी तरीके से अभी मैंने ढेरों सारे बनाए हुए हैं। कलर का तो मुझे पता नहीं, बट यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज और यहाँ पे रेड कलर का है। नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स ये है पेशेंस, यानी कि बालसम है ये, वैसे ही पेशेंस के नाम से जाने जाते हैं। इनकी ये डॉप वैरायटी है और भी हैंगिंग वाले भी आते हैं। और फ्रेंड्स इसका जो कलर रेड कलर बहुत ही प्यारा कलर है, इसमें मुझे पता नहीं क्यों इसमें कलर ढंग से दिख नहीं रहा है। कलियां भी आ रही हैं और तीन चार फ्लावर तो एक साथ खिलते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। प्लांट छोटा बट फ्लावर अच्छे से आ रहे हैं।
इनकी भी कटिंग छोटी सी लेके लगा सकते हैं। इसमें देखिए सीड भी बनना शुरू हो गए हैं। और मैं एक दो मतलब सीड छोड़ूँगी ताकि इसमें सीड बन सके। तो ये छोटा सा प्लांट है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूँ, जितना भी छोटा प्लांट हो उनको छोटे गमले में ही लगाना चाहिए, तभी वो अच्छे से चलेंगे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगर छोटे प्लांट को बड़े गमले में लगाएँगे तो प्लांट वो मर जाता है, सर्वाइव भी नहीं कर पाता है। रीज़न ये होता है, ऊपर वाटरिंग का भी डर रहता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इनकी कटिंग के लिए आपको ज़्यादा नहीं, बस पाँच या छः इंच होनी चाहिए। तो इतना बड़ा मेरा पौधा ही नहीं है, पाँच छः इंच की मैं इनकी कटिंग लगा दूँ। बट हाँ, अगर लगाना चाहते हैं, आपका पौधा बड़ा है तो इनकी कटिंग ज़रूर ग्रो कर सकते हैं इस टाइम पे। और बहुत प्यारे लगते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर भी आते हैं। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे हाइब्रिड विनका यानी सदाबहार है। और फ्रेंड्स वाइट वाइट आप जो देख रहे हो ना, यहाँ पे मैंने कीटनाशक छोड़ा हुआ है, इसलिए कि हमारे यहाँ पे ना बंदर बहुत ज़्यादा आते हैं, तो मैंने कुछ मतलब इसमें ऐसा कुछ करे मैंने डाला हुआ था कि बंदर लोग नुकसान ना करें। तो देखिए यहाँ पे आ, कटिंग जो बता दूँ तो आपको नीचे साइड से लेना है, ऊपर से नहीं लेना है। नीचे वाली थोड़ा मेच्योर होती है, ऊपर किस टाइम से होती है थोड़ा सी नाजुक होती है और लगती भी नहीं है, तो मेच्योर इस टाइम लीजिए। तो ज़्यादा बड़ी नहीं, चार इंच की या तीन इंच की ज़रूर लें, क्योंकि एक डेढ़ इंच तो मिट्टी के अंदर रहना है, आपको पता ही है। मैंने यहाँ पे चार इंच लिया हुआ है। और जिनकी कटिंग लगाने के लिए आपको पहले इनकी जो पत्तियाँ हैं, एक्स्ट्रा लीव्स हैं, उनको ज़रूर हटा लें। और मिट्टी बता दूँ तो बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी में इसी गमले में ही लगा दूँगी, क्योंकि मैं कितना डिस्पोजल कितने में पॉट्स तैयार करूँ, तो गमले में ही कटिंग आप तैयार कर सकते हैं। ये भी सही रहता है कि प्लांट के साथ कटिंग तैयार हो जाती है। बहुत ही प्यारे कलर में वाइट और पिंक डॉट में हाइब्रिड वाले, तो आप हाइब्रिड विंका की भी कटिंग आप आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स है साल्विया। और साल्विया में बता दूँ फ्रेंड्स, मैं जब से लेकर आई मुझे बहुत अच्छे से फ्लावरिंग दी दे रही हैं। और मुझे मैं बता दूँ पैसा वसूल जो होता नहीं है कि वो पूरा मुझे मिल रहा है। तो इनकी भी कटिंग तो लगाना बनता ही है। सीड भी बनना शुरू हो गए, इनको सीड से कटिंग से दोनों से ग्रो कर सकते हैं। तो सीड मैंने फ़िलहाल लगाया हुआ है, आई होप वो लग जाए। तो इनकी भी कटिंग सेम उतनी ही लेनी है, पाँच छः इंच की। तो देखिए इतनी बड़ी मैंने कटिंग ली हुई है और इनकी पत्तियाँ तो ज़्यादा ही बड़ी होती हैं, पत्तियाँ ज़रूर हटा देना है, बड़ी वाली छोटी वाली रहने दीजिएगा, क्योंकि आप लोग को पता है पत्तियों से ही भोजन पक,
तो हमें छोटी पत्तियों को रहने देना है, फूल भी ऐसे रहने देते हैं। तो यहाँ पे मैं इसी गमले में जो मतलब मिट्टी सॉफ्ट हो या मेरे गोड़ वाले गमले में मैं लगा दूँगी इस तरीके से। तो आप साल्विया की भी कटिंग लगा सकती हैं और बहुत ही मतलब प्यारे लगते हैं। इनमें भी कलर डिफरेंस आते हैं, वाइट, येलो और पर्पल में रहते हैं। बट रेड वाले की तो बात ही अलग होती है। मैंने रेड ही मुझे अच्छे लगते हैं तो रेड को मैंने ऐड किया हुआ है, तो इनको भी आप लगा सकते हो। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे जेरेनियम है। तो जेरेनियम की भी कटिंग अगर आपके पास पौधे बड़े हैं या पुराने साल वाले पौधे बचे हैं तो इनको कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। सीड से भी ग्रो, फ़िलहाल सीड से ग्रो किए जाते हैं, बट जो विंटर टाइम होता है आप चाहें तो सीड से सॉरी कटिंग से लगा सकते।
तो फ्रेंड्स आप जो जेरेनियम के प्लांट है आपके पास तो इनको आप ज़रूर ग्रो करना। और कलर भी बता दूँ, उनमें डिफरेंट डिफरेंस आते हैं। जो मैं बता दूँ पिंक और कुछ शेडेड में, डबल शेडेड में भी रहते हैं, अच्छे लगते हैं। ये वाला खिलेगा तो पता नहीं कौन सा कलर होगा, जब जो भी होगा मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। नेक्स्ट यहाँ पे मैरी गोल्ड है, इनकी भी इतनी छोटी सी कटिंग लेके लगा लीजिएगा। मैंने कई बार इनकी वीडियो शेयर करी हुई है। हर कटिंग की वीडियो में मेरी गोल्ड तो मैं ज़रूर ऐड करती हूँ, तो मेरी गोल्ड यानी गेंदे की कटिंग ज़रूर लगाना। नेक्स्ट हमारे यहाँ पे फ्रेंड्स है, ये वेरीगेटेड वाले हमारे लालसा हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो इनको मैंने कटिंग से यहाँ पे गमले में लगाया हुआ है। आपके पास अगर कटिंग है कहीं भी मिले तो ज़रूर उनको ऐड करना अपने गार्डन में।
तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ ऐसे आ, सर्दियों वाले पौधे जिनको हम कटिंग से अभी इस टाइम पे ना आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अभी तो कुछ दिन धूप निकलनी ही नहीं है इस विंटर सीज़न में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही कड़ाके की ठंड पड़ रही है। तो अगर आप कहीं जाते हैं नर्सरी वगैरह तो आप अपने गार्डन में अलग सी वैरायटी का ऐड करना चाहते हैं तो वहाँ से छोटी सी कटिंग ज़रूर लाइएगा। और जैसे कि अभी गुलदाउदी है तो इनकी भी कटिंग आप सेव कर सकते हैं। किसी के यहाँ पे गए वहाँ पे नई वैरायटी देखी जो हमारे गार्डन में नहीं है तो आप इन्हें भी ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से कोई भी फ्लावर प्लांट हो आप फ्री में भी कटिंग से रेडी कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। मिलते हैं फिर new video new plant new information के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।